नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र कुमार Jk Electronics से। दोस्तों आज फिर आपका एक वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो होगी वो एक crt tv के ऊपर होगी, जो कि आप सामने देख सकते हो कि मेरे पास Videocon की crt tv की किट रखी हुई है, जो कि दोस्तों अल्ट्रा स्लिम crt tv की किट है। दोस्तों मैं बता दूं, इसमें हमारा पावर सप्लाई का फॉल्ट है, ये हमें इसमें किसी प्रकार के भी वोल्टेज नहीं बन पा रहे हैं। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम इसको रिपेयर करेंगे। इसमें आप देख पा रहे हो दोस्तों सात सौ पैंसठ एस टी आर लगा हुआ है। मैं आपको बता दूं इसमें सात सौ पैंसठ एस टी आर है ये वाला, और इसको हम किस तरीके से बिना मॉड्यूल लगाए ठीक करेंगे, बिना मॉड्यूल, किसी भी तरह का मॉड्यूल नहीं लगाएंगे तो हम किस तरीके से इसकी पावर सप्लाई ठीक करेंगे। दोस्तों वीडियो शुरू से लेके आखिर तक देखना, तभी आपको समझ में आएगी मैं कहाँ कितने वोल्टेज चेक करूँगा और कहाँ से हमें ये वाला फॉल्ट सॉल्व होगा। दोस्तों अगर जो मेरे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो मैंने ये वाली crt tv kit back कर लिया, पलट लिया है और अब हम इसके वोल्टेज मेजर करते हैं, कहाँ हमें कितने वोल्टेज चेक करने होंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये एक इलेक्ट्रीशियन के पास से crt tv की किट आई हुई है। इसमें उस इलेक्ट्रीशियन भाई ने इसको रिपेयर करने की कोशिश की, लेकिन ये रिपेयर नहीं हो पाई। मैं आपको दिखा दूं, उसने इसमें आप देख सकते हो एस टी आर के पास रिपेयर करने की कोशिश की है, एस टी आर भी इसमें चेंज करके देखा है, तो ये उसके बाद भी ठीक नहीं हो पाई। तो दोस्तों अब मैं आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है मैं आपको बता दूं, पावर सप्लाई रिपेयर करने से पहले आपको 110 वोल्टेज की सप्लाई हमारी चलती है, उसको आपको ओपन कर लेना है। यहाँ 160 वोल्टेज का कंडेंसर लगा हुआ है, फिल्टर लगा हुआ है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस के द्वारा ई एस टी पे जा रही है। मैं जूम आउट करके दिखाता हूँ, जो कि हमें इस डी एफ ट्रांजिस्टर पे मिलेगी 110 की सप्लाई। आपको ये वाली 110 की सप्लाई ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद आपको एक एक वोल्टेज चेक करने हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कौन से वोल्टेज चेक करने होंगे। मैं इसको पावर देने जा रहा हूं। दोस्तों आपको हमेशा याद रखना, आपको हमेशा पावर सप्लाई जो आपको सीरीज में चेक करनी होगी, सीरीज बल्ब का यूज करना होगा आपको। और मैं आपको इसको मीटर को आपको 100 की रेंज पर, मीटर को आपको 100 की रेंज पर सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम कौन से वोल्टेज चेक करेंगे मैं आपको बता दूं। सबसे पहले हम इस पे आप जानते हो, जैसे कि मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हमें जो एसी वोल्टेज मिलेंगे वो इस वाले कनेक्टर पे मिलेंगे। इस वाले कनेक्टर से मिलके इस वाले कनेक्टर पे मिलेंगे और इस वाले कनेक्टर से मिलके हमें वोल्टेज इस कोयल के द्वारा, यहाँ पे कोयल लगी हुई है एक, ये वाली चोक ट्रांसफार्मर टाइप की कोयल लगी हुई है, और उससे होकर के दोस्तों हमें वोल्टेज जो जाएंगे 280 के आसपास वोल्टेज मिलेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको यहीं चेक करना है, अगर जो हमारी एसी सप्लाई सब सही है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे चेक करना है, जो कि तीन सौ, दो सौ अस्सी, तीन सौ या तीन सौ दस के आसपास वोल्टेज हमें मिलेंगे, डीसी वोल्टेज मिलेंगे दोस्तों, आपको याद रहे डीसी वोल्टेज चेक करने हैं आपको, और 100 की रेंज पे आपको चेक करने हैं दोस्तों। अगर जो आप यहाँ पे चेक करोगे और अगर जो आपका डिजिटल मीटर है तो ख़राब हो जाएगा, तो आपको हमेशा यहाँ चेक करने हैं। और ये वाले वोल्टेज दोस्तों हमारे इस एस एम पी एस से जाएंगे घूम के इस चॉपर पे, यहाँ पे हमें वोल्टेज मिलेंगे। इस वाले एस टी आर के इस वाले प्लस बी वी सी सी वाली पर, फर्स्ट वाली पर हमें वोल्टेज मिलेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले एस टी आर की वी सी सी देखनी होगी हमें, जो कि हमें दोस्तों 18 से 30-32 वोल्टेज तक मिलती है। इस crt tv में ज़्यादातर हमें 18 वोल्ट की ही सप्लाई मिलती है, जो कि एस टी आर की सप्लाई होती है। मैं जूम कर लेता हूँ, जो कि 18 वोल्टेज की सप्लाई चेक करनी होगी आपको। कहाँ चेक करनी होगी आपको, कंडेंसर का नेगेटिव यहाँ पे लगाना है, कंडेंसर की नेगेटिव पर, और मीटर करना है 200 की रेंज पर। और आपको एस टी आर का बीच वाला सिरा जो देख रहे हो, यहाँ पे आपको चेक करने हैं। यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है और ये वाले इस डायोड पे भी आप चेक कर सकते हो। यहाँ पर आप एक डायोड देख रहे हो, इस डायोड पर आपको 18 वोल्ट की सप्लाई चेक करनी है। देखिए मैं आपको चेक कर करके दिखा रहा हूँ। इस पर दोस्तों हमें किसी प्रकार के वोल्टेज नहीं है, कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा, इस पर हमें कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा। दोस्तों हर किसी एस टी आर को चलाने के लिए एक तो हमें 280 से लेकर 300 वोल्टेज तक सप्लाई की ज़रूरत होती है, और एक एस टी आर को चलाने के लिए एक और सप्लाई की ज़रूरत होती है, जो कि किसी में हमें 70 वोल्टेज मिलते हैं, किसी में 18 से 50 के आसपास वोल्ट मिलते हैं, किसी में 18 और किसी में 70 वोल्टेज मिलते हैं, और किसी में 33 वोल्टेज मिलते हैं। तो इसमें दोस्तों मैं आपको बता दूं सात सौ पैंसठ एस टी आर, तो इसमें आप देख पा रहे हो किसी भी प्रकार का कोई वोल्टेज नहीं है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको पावर ऑफ कर देनी है। मैं पावर ऑफ कर रहा हूँ, मैंने पावर ऑफ कर दी।
उसके बाद दोस्तों आपको क्या चेक करना है, पावर ऑफ करने के बाद आपको फिल्टर का करंट निकालना है। उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ जो आपको सबसे पहले चेक करनी है, शॉर्टिंग चेक करनी है। इस वाले डायोड पे हमें शॉर्टिंग चेक करनी होगी, इस वाले पे। तो आपको मीटर को कंटिन्यूटी की रेंज पर कर लेना है, मैंने कंटिन्यूटी पर कर लिया है। दोस्तों आपको शॉर्टिंग यहाँ चेक करनी होगी। सबसे पहले आपको ये इस ग्राउंड देना है और यहाँ पे इस डायोड के आपको प्लस पे लगाना है। जैसे ही आप प्लस पे लगाओगे, देखिए इस पे आप आवाज़ सुन पा रहे हो, ये शॉर्ट बोल रहा है, यहाँ पे फुल शॉर्टिंग आ रही है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे फुल शॉर्टिंग है। इसका मतलब इसमें या तो हमारा एस टी आर शॉर्ट है, या तो हमारा इसमें एस टी आर शॉर्ट है, या फिर या फिर हमें इस पे आप यहाँ पे देख पा रहे हो यहाँ पे, या फिर हमारा यहाँ पे एक जीना डायोड लगा होता है जो कि अट्ठारह वोल्ट का लगा होता है, उस पर हमें शॉर्टिंग है। या यहाँ पे आप इस कहने का मतलब मेरा ये है, या कैपेसिटर भी शॉर्ट हो सकता है, यहाँ पे हमें कहीं शॉर्टिंग है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या चेक करना है, सबसे पहले एस टी आर को ओपन कर लेना है। और एस टी आर ओपन करने के बाद आपको एस टी आर ओपन करने के बाद आपको दोबारा से शॉर्टिंग चेक करनी है। मैं एस टी आर ओपन कर रहा हूँ और ओपन के बाद करने के बाद फिर दोबारा से चेक करता हूँ। तो दोस्तों मैंने एस टी आर का मैंने पूरा ओपन नहीं किया है, लेकिन आपको पूरा ओपन करना है। मैंने क्या किया है मैं बता दूँ। मैंने सबसे पहले ये वाली बी सी सी की एस टी आर की पिन ओपन की है, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ठीक है, मैंने ये वाली पिन ओपन कर ली है और ओपन करने के बाद अब मैं दोबारा से इस पर शॉर्टिंग चेक करता हूँ। मीटर कंटिन्यूटी की रेंज पे ही है हमारा, और देखिए मैंने चेक कर रहा हूँ तो अब इस पर हमें किसी प्रकार की शॉर्टिंग नहीं है, कोई भी हमें शॉर्टिंग नहीं मिल रही है। तो इसका मतलब है दोस्तों हमारा एस टी आर ख़राब है। तो सबसे पहले मैं एस टी आर चेंज करता हूँ। चेंज करने से पहले मैं इसके वोल्टेज मेजर करता हूँ कि इस पर हमें वोल्टेज मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे। तो मैं मीटर दोबारा से अपना 200 की रेंज पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं इसको दोबारा से पावर देने जा रहा हूँ। देखिए मैंने इसको पावर दी, तो अब मैं कंडेंसर के नेगेटिव से ही दोस्तों आपको पावर सप्लाई चेक करनी होती है। कोई भी पावर सप्लाई ज़्यादातर हमें कंडेंसर के नेगेटिव से ही चेक करनी होती है। मैंने यहाँ लगाया मीटर की प्रोब और इस डायोड पे दोबारा से चेक करता हूँ। देखिए इसमें हमें थर्टी फोर वोल्टेज मिल रहे हैं।
इसका मतलब दोस्तों हमें ये थर्टी फोर वोल्टेज, चौंतीस वोल्टेज की हमारी तैंतीस चौंतीस वोल्टेज की इस पर वीसीसी हमें मिल रही है। तो दोस्तों हमें यहाँ पे अब वीसीसी सप्लाई इसकी मिल रही है, इसका मतलब हमारा पावर सप्लाई ओके है। दोस्तों यहाँ पे ज़्यादातर आपको अट्ठारह वोल्टेज भी देखने को मिलेंगे, Videocon सैमसंग में अट्ठारह वोल्ट की भी सप्लाई मिलती है, लेकिन इसमें हमें थर्टी फोर वोल्टेज मिल रहे हैं, थर्टी वोल्टेज की भी, तैंतीस वोल्ट की भी सप्लाई मिलती है। क्योंकि तैंतीस वोल्ट की सप्लाई दोस्तों आप सैमसंग में भी देख सकते हो, सैमसंग में भी तैंतीस वोल्ट की सप्लाई आई है, लेकिन इसमें थर्टी फोर वोल्टेज की सप्लाई है। तो ये हमारी वीसीसी सप्लाई सही है। तो अब हम क्या चेक करेंगे दोस्तों, हम इसका सबसे पहले एस टी आर चेंज करते हैं और एस टी आर चेंज करने के बाद देखते हैं हमारी पावर सप्लाई ठीक होती है या नहीं होती है। दोस्तों मैंने एस टी आर चेंज कर लिया है और अब मैं दोबारा से पावर लगा के देखता हूँ कि हमारी पावर सप्लाई सही होती है या नहीं होती है। तो अब मैंने इसकी पावर सप्लाई, इसको पावर दे दी है और अब हम हम चेक करते हैं दोबारा से यहाँ पे कि हमें कितने वोल्टेज मिलते हैं। देखिए आप देख पा रहे हो एट्टी फाइव वोल्टेज मिल रहे हैं, इसका मतलब हमारी पावर सप्लाई चेक हो चुकी है, ओके हो चुकी है। और इसको दोस्तों इस पर एक सौ दस वोल्टेज कब बनेंगे मैं आपको बताता हूँ। एक सौ दस वोल्टेज जब बनेंगे जब हम इसको स्टैंड बाई कर लेंगे। देख सकते हो आप इंडिकेटर ग्लो हो चुका है। और अब मैं इसको रिमोट से ऑन करने जा रहा हूँ। रिमोट से ऑन करने के बाद हम देखते हैं इस पर हमारे एक सौ दस वोल्टेज होते हैं या नहीं होते हैं। मैंने अब मैं इसको ऑन करता हूँ। देखिए मैंने ऑन कर दिया है। देखिए इस पर एक सौ एक सौ सोलह वोल्टेज हमारे प्रॉपर बन चुके हैं। देखिए हमारी पावर सप्लाई ओके हो चुकी है। तो दोस्तों मेरी वीडियो कैसी लगी, अगर जो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।